दिखे करीब करीब पिछले पंदरा महीनों से भारती जनता पार्टी एक तथा कथित शराब घोटाले की आड में हम पर आरोप लगाती है और पिछले पंदरा महीनों में एक हजार जगाओं पर इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट द्वारा रेड़े करवाती है। 15 महीने बिताने के बाद कई लोगों को अरेस्ट करने के बाद जांच की आड में अरेस्ट करने के बाद एक हजार जगाओं पर रेड करने के बाद इस पूरी जांच में आज तक किसी एजनसी को एक फूटी कौडी नहीं मिली एक नया पैसा नहीं मिला। अगर कोई घोटाला होता तो पतानी कितने हजारों करोले रुपे बरामत होते हैं कितनी संपत्ती, सोना, चांदी, जेवरात, गाड़ियां, बंगले, फार्म हाउस, जमीने कितनी संपत्ती बरामत होती जो अक्सर घोटालों में होती है नजर आता है लेकिन ये एक अजीब सा आरोप है बाजपा का, जिसमें इन लोगों ने 15 महीने पर बाद कर दिये एक हजार जगाओं पर रेडें करी, जाने कितने अफसर इसमें लगे लेकिन एक नया पैसा, एक फूटी कोडी आज तक बरामत नहीं होई ये दिखाता है कि एक घोटाला नहीं, ये कोई अनियम अताओं का केस नहीं राजनीती से प्रेरित भारतिये जनता पार्टी जो 2024 के चुनाव हारने जा रही है उस हार को सामने देख डरी हुई है, घवराई हुई ये एक बॉखलाई हुई BJP जो आने वाला चुनाव हारने जा रही है उस हार के डर से आनन फानन में ये काम कर रही है जिसके तहट आज हमारी पार्टी के साथी संजे सिंग के घर पे ED की रेड करवाई गई है मैं साफ तोर पे कहना चाता हूँ जो ED की रेड पिछले कई घंटों से संजे सिंग के घर पे चल रही है एक फूटी कॉडी उनको वहां से बरामत नहीं हुई एक अन्यमताओं से या किसी भी चीज़ से संबंधित जो आरोप है रत्ती भर सबूत यहने कोई बरामत नहीं हुआ क्योंकि जब घोटाला हुआ है नहीं तो मिलेगा क्या तो ये भी साफ तोर पे राजनीती से प्रेडेत है और आने वाले चुनावों में 2024 के लोगसभा चुनावों में अपनी हार को अपनी आँखों के सामने देख एक डरी हुई भाजपा का ये एक प्रकार से आखरी पैंतरा है आखरी उनके उनका ओजार है जिसका इस्तमाल करकर वो विपक्ष को दबाना चाहते हैं हमें डराना चाहते हैं देखिए आप देख रहे हैं कि कैसे पिछले कई दिनों से लगातार ये चल रहा है कल आपने देखा कि कुछ जर्नलिस्ट पर एक्षन लिया गया दिल्ली पुलीस द्वारा और कई एजंसियों द्वारा आज विपक्ष की एक बुलंद आवाज राज्यसभा में संजे सिंग उन पर ED की रेट करा दी गई है तो ऐसा लगता है कि एजंसियों को सिरफ कटपुतली बना कर इस्तमाल किया जा रहा है और आजनीती से प्रेरित है सारा एक्षन यह आप भी समझते हैं हम भी समझते हैं देश की दुनिया की जनता भी समझते हैं